चुनाव की तो उपचुनाव प्रचार का अंतिम दौर शुरू हो गया है। कल शाम पांच बजे उपचुनाव का प्रचार थम जाएगा। Khandwa, Prithvipur, Jobat, रैगांव क्षेत्र में प्रचार थमेगा और प्रचार के अंतिम दौर पर दिग्गजों की ताबड़तोड़ रैलियों के प्रोग्राम तय हो चुके हैं। सीएम shivraj singh chauhan Khandwa के उदयनगर और कांटाफोड़ में आज सभा करेंगे, तो वहीं बीजेपी प्रदेश अध्यक्ष वीडी शर्मा Jobat और पंधाना में सभा को संबोधित करेंगे। इधर केंद्रीय मंत्री नरेंद्र सिंह तोमर मानधाता और Khandwa में चुनावी प्रचार करेंगे, तो गृहमंत्री नरोत्तम मिश्रा सतना के रैगांव में दो सभाएं करने जा रहे हैं। पूर्व सीएम kamalnath की बात करें, कांग्रेस प्रत्याशी के लिए वोट की अपील करने के लिए Khandwa, बुरहानपुर और भीकनगांव में आज सभाएं करने जा रहे हैं। तो आखिरी दौर शुरू हो चुका है। कल शाम पांच बजे चुनावी प्रचार थम जाएगा। ऐसे में दिग्गजों की ताबड़तोड़ रैलियों का प्रोग्राम तय हो चुका है। लगातार चुनावी प्रचार प्रसार में दिग्गज नेता दोनों पार्टियों के जुटे हुए हैं। तो इस खबर पर हमारे साथ संवाददाता आकर्ष लाइव जुड़ गए हैं, आइए उनका रुख कर लेते हैं। आकर्ष, कल शाम पांच बजे चुनावी प्रचार थम जाएगा, ऐसे में सभी दिग्गज नेता पूरी ताकत झोंक देंगे इस चुनावी प्रचार में, क्या जानकारी आपके पास?
शुभांगी, छत्तीस घंटे का कम समय बचा है चुनाव प्रचार के लिए और यही कारण है कि पूरे जो दिग्गज नेता हैं पूरी ताकत से जुटे हुए हैं। हम देख रहे हैं सीएम shivraj singh chauhan जहां पर Khandwa पहुंचेंगे और वहां पर तीन सभाओं को संबोधित करेंगे। हम उसके बाद यदि नरेंद्र सिंह तोमर की बात करें वो भी Khandwa में ही रहेंगे, उनकी भी दो से तीन सभा हैं अलग अलग क्षेत्रों में। तो हम कह सकते हैं कि बड़े नेता जो Khandwa पहुँच रहे हैं। उसके बाद यदि हम विपक्ष की बात करें तो kamalnath भी Khandwa और बुरहानपुर के दौरे पर रहेंगे, वहाँ भी वो भी प्रचार करेंगे अपनी पार्टी के लिए, कहीं ना कहीं हम कह सकते हैं। उसके बाद यदि हम नरेंद्र सिंह तो नरोत्तम मिश्रा की बात करें तो वो रैगांव में प्रचार करेंगे, प्रदेश के गृह मंत्री हैं। और उसके बाद यदि हम बात करें प्रदेश अध्यक्ष बी डी शर्मा की तो वो भी Jobat पहुंचेंगे और वहां पर तीन सभाओं को संबोधित करेंगे। ये बड़े नेताओं की मैंने बात करी। उसके बाद जो प्रभारी बनाए गए हैं वो पहले से ही जहां उनको क्षेत्र दिया गया है वहां पर डटे हुए हैं। चाहे हम प्रभुराम चौधरी की बात करें, विश्वास सारंग की बात करें या फिर अन्य नेताओं की बात करें, पहले से ही जुटे हुए हैं। उसके बाद हम सचिन पायलट की बात करें जो राजस्थान से, वो भी Khandwa पहुंच सकते हैं। Khandwa में कहीं ना कहीं गुर्जर जो है अठारह प्रतिशत है, उनको अपनी तरफ करने के लिए, क्योंकि कांग्रेस को जो विधायक हैं, एक जो बड़ा झटका है कांग्रेस के लिए, क्योंकि वो गुर्जर समुदाय से आते थे, वो कहीं ना कहीं बिरला अब बीजेपी का दामन थाप चुके हैं। तो ऐसे में सचिन पायलट की भी सभा कांग्रेस की तरफ से हो सकती है।
बिल्कुल
तो हम कह सकते हैं अंतिम दौर चल रहा है और पूरी ताकत दोनों ही पार्टी झोंक रही है, दिग्गज नेता पहुंच रहे हैं। कल शाम छत्तीस घंटे का समय बचा है, कल शाम पांच बजे तक जो है चुनाव प्रचार थम जाएगा। उसके बाद यदि हम बात करें मत, मतदान मतदान की तो तीस तारीख को मतदान होता होना है, तो उसके लिए करीब बीस हजार कर्मचारियों को तैनात किया गया है। दो नवंबर को जो है रिजल्ट घोषित किया जाएगा। चुनाव प्रचार चुनाव आयोग ने अपनी तैयारियां पूरी कर ली हैं, लेकिन उससे पहले जो छत्तीस घंटे बचे हैं दोनों ही पार्टियों के काफी महत्वपूर्ण हैं। आखिरी समय में तमाम नेता, बड़े नेता और कार्यकर्ता यही कोशिश करना है कि मतदाता को अपनी तरफ कैसे खींचा जाए, उसके लेकर पूरी सभाएं, पूरी ताबड़तोड़ सभाएं की जा रही हैं अपनी तरफ करने के लिए।
शुभांगी।
बिल्कुल आकर्ष, ताबड़तोड़ रैलियों का दौर जारी रहेगा और 36 घंटों तक दोनों ही पार्टियां कोई कसर नहीं छोड़ेंगी चुनावी प्रचार में, क्योंकि 30 अक्टूबर को मतदान होना है, 2 नवंबर को फैसला आ जाएगा कि जनता का प्यार विश्वास किसके साथ है। बहुत धन्यवाद आकर्ष तमाम बातचीत के लिए।